Hello friends, ZAYKA with ANKITA में बनने जा रहा है आज एकदम सुपर delicious, बहुत ही कम मेहनत के साथ sabudana ki kheer की रेसिपी। एकदम मोतियों जैसे खिले खिले हमारे sabudana बनकर के तैयार होंगे। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
यहाँ पे मैंने आधा कप के करीब sabudana को भिगा के रखा था और यहाँ पे sabudana काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से फूल चुके हैं। साथ ही इसमें डालने के लिए यहाँ पे मैंने एक कप दूध लिया है। यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स है जिसे मैं बारीक बारीक कट कर ली हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसे बनाने के लिए एक पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच घी ऐड किए हैं। घी में जो रेसिपी बनती है बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप चाहें तो इसके जगह पे तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो ड्राई फ्रूट्स कट करके रखे थे ना, उसे दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। आप इसे बिना फ्राई किए हुए भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत अच्छा कलर आ चुका है, तो अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। इस तरह से एक बार आप sabudana का kheer बना के देखिएगा, यकीन मानिए जल्दी तो बनता है, साथ ही खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। अब यहाँ जो बचा हुआ घी था ना, उसके अंदर मैंने sabudana जो भीगे हुए थे उसे ऐड कर दिया है। यहाँ पर जो मैं sabudana बना रही हूँ वो दो से तीन मेंबर के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे आधा कप ही sabudana भीगे हुए लिए हैं। तो सबसे पहले इसे अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए बिल्कुल स्टिकी नहीं है, ये आपस में बिल्कुल चिपचिपे नहीं है। एक एक दाना जो है वो अलग-अलग खिला हुआ है। आपको मेरे चैनल में इसी तरह से sabudana की खिचड़ी की भी रेसिपी मिल जाएगी। उसके साथ ही बहुत सारे तरीके से sabudana की रेसिपी मैंने बनाई हुई है, ज़रूर विजिट कीजिएगा। दो मिनट के लिए हम अच्छे से sabudana को फ्राई कर लेंगे। जैसे ही sabudana का कलर चेंज होगा ना, हम वैसे ही एक कटोरी यहाँ पे दूध डाल देंगे। दूध यहाँ पे नॉर्मल जो घर का उबला हुआ रहता है ना, मैंने वही दूध यूज़ किया है। सभी को एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। पाँच मिनट के अंदर ही आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमारा इसमें उबाल आना शुरू हो चुका है। अब यहाँ पे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप शक्कर ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने चार छोटे चम्मच शक्कर ऐड किया है। सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। शक्कर जैसे डालेंगे ना, वैसे ही हमारा जो kheer है वो थोड़ा सा पतला हो जाएगा। साथ ही यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाला है, जिससे जो टेस्ट है और खुशबू है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद हमने जो ड्राई फ्रूट्स को कुक करके रखा था ना, उसे ऐड कर देंगे। थोड़ा सा मैंने बचा लिया है, जिसे हम गार्निशिंग के टाइम पे यूज़ करेंगे। सभी को एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और जैसे जैसे कुक होता जाएगा ना, वैसे वैसे थिक होता जाएगा। हमें ज़्यादा इसे कुक नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद और ज़्यादा थिक हो जाता है। अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे अच्छे से हमारा जो kheer है वो पक के रेडी हो गया है। इसे बनने में मुश्किल से दस मिनट का ही समय लगता है। तो बस यहाँ पे परफेक्ट थिकनेस आ चुकी है। गैस को ऑफ कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर में ठंडा कर लेंगे।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना delicious हमारा साबूदाना का kheer बन करके रेडी हुआ है। इसको बनाने में मुश्किल से 10 से 15 मिनट का समय लगा होगा।
तो चलिए अब हम इसे फटाफट सर्व कर लेते हैं। अगर आप लोग किशमिश खाते होंगे तो किशमिश ज़रूर डालिएगा। मेरे घर में किशमिश कोई नहीं खाता है, इसलिए मैंने किशमिश को स्किप कर दिया है। टेक्सचर देखिए, एकदम creamy टेक्सचर के साथ हमारी रेसिपी बनकर के तैयार हुई है। खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। परफेक्ट थिकनेस के साथ बनकर के तैयार हुई है। ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं मैंने थोड़े से बचा करके रखे थे, उसे फिनिशिंग करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा जो साबूदाना का kheer था कितना यमी दिख रहा है। आपको अगर रेसिपी पसंद आ रही होगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं अपनी एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।